दोस्तों, टाइटल देख के आपको वीडियो का टॉपिक तो पता ही है, लेकिन शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात। एक स्टूडेंट है जिसका नाम है मयंक। वो वार्षिक परीक्षा का टाइम टेबल उसको मिल गया था। स्कूल से घर लौटते वक्त उसे पिछले साल की परीक्षा का एक पेपर याद आ गया। वो जब घर से निकल रहा था तो पीछे से उसके पापा ने आवाज़ दी थी कि इस बार कुछ ढंग के नंबर लाना, वरना फिर से पड़ोसियों के सामने नाक कट जाएगी। उनका ताना सुनकर मयंक का मनोबल टूट सा गया। मन इतना भारी हो गया कि जो भी याद किया, लगा उसको परीक्षा में भूल ही जाएगा। इन बातों को सोचते हुए वो इस साल की परीक्षा के लिए भी मेहनत करने को कुछ खास उत्साहित नहीं हो पा रहा था। अव्वल तो परीक्षा शब्द ऐसा ही है जिसे सुनकर बच्चे हमेशा तनावग्रस्त हो जाते हैं। हम और आप भी हो जाया करते थे अपने टाइम में। फिर परीक्षा का सामना करने से ठीक पहले घर से निकलते टाइम अगर पेरेंट्स की चेतावनी, नसीहत या समझाइश उनके डर और तनाव को चरम पर पहुँचा देती है। यहाँ तक कि माता-पिता का बोलने का लहजा या उनकी घूरती आँखें भी उनके प्रदर्शन पर गहरा नकारात्मक असर डालती हैं। हालाँकि निश्चित रूप में कोई भी पेरेंट ये नहीं चाहता कि उनकी बातों से उनका बच्चा हतोत्साहित हो जाए और उनके प्रदर्शन पर असर पड़े, लेकिन फिर भी ना चाहते हुए अक्सर ऐसी बातें उनके मुँह से निकल जाती हैं जिससे बचा जाना चाहिए। इसकी वजह हौसला और आत्मविश्वास बढ़ाकर तनाव को कम करने की बातें करनी चाहिए। तो दोस्तों, ऐसी कौन सी बातें हैं जो परीक्षा के एंड टाइम पे बच्चों को नहीं कहना चाहिए और वैसे भी बच्चों को ऐसी बातें नहीं कहना चाहिए। जैसे कि आमतौर पर घर में हर फैमिली में ऐसा होता है, पेरेंट्स की तरफ से या किसी न किसी की तरफ से कहा जाता है कि पढ़ा हुआ सब याद है ना, सोने के बाद भूल तो नहीं गए, तुम्हारी सहेली कह रही थी कि चौथा या पांचवा चैप्टर ज़रूरी है, तुम्हारी तैयारी कैसी है, ठीक है ना, कुछ गलत तो नहीं करोगे, कभी तो परीक्षा को गंभीरता से लिया करो, ध्यान रहे ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके मार्क्स से फ्यूचर तय होता है, अपने भाई बहन को देखो कितने अच्छे नंबर लाते हैं और एक तुम हो, इससे तो कोई उम्मीद ही नहीं है मुझे, पास हो जाए बस, अच्छे नंबर नहीं लाई तो तुम्हारा स्कूल से नाम कटवा देंगे, इतने पैसे खर्च कर रहे हैं, अपनी ज़रूरतों में से कटौती करके तुम्हें पढ़ा रहे हैं, पर तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, इस बार परिणाम अच्छे नहीं आए तो हॉस्टल भेज देंगे, तब तुम्हें समझ में आ जाएगा। इस तरह की बातें पहले भी जैसे कहा मैंने कि कोई भी पेरेंट्स जानबूझकर बच्चे को डराने धमकाने के लिए कुछ नहीं कहता, लेकिन बच्चे को लेकर चिंता या उसके अपेक्षा के चलते अच्छे इरादे से कुछ शब्द या वाक्य ऐसे कह दिए जाते हैं जिसका असर उल्टा हो जाता है। यानी बच्चा सतर्क जागरूक होने की बजाय डर जाता है और डर के मारे कई बच्चे सुसाइड भी कर लेते हैं। आजकल ऐसे बहुत केस आ रहे हैं, डेली परीक्षा के टाइम या बोर्ड परीक्षा के टाइम ऐसे अनगिनत न्यूज़ें आती रहती हैं। तो दोस्तों, जानना है आपको कि बच्चों को क्या कहना चाहिए परीक्षा के टाइम। परीक्षा हॉल में सिर्फ पेपर पर ध्यान देना, परिणाम की चिंता तो साइड में रखकर प्रश्न पत्र हल करना, खुद पर विश्वास रखो, तुम अच्छा कर सकते हो। हमने देखा है, जितनी ज़रूरत हो उतनी मेहनत तुमने की है। बिल्कुल मत घबराओ, हम तुम पर पूरा यकीन करते हैं, तुम जीवन में बहुत आगे जाओगे। ज़िंदगी में बहुत सारी परीक्षाएं आती हैं, हम सब भी परीक्षा देते थे, इसलिए बहुत ज़्यादा मत सोचो। हमारा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है, ईश्वर भी तुम्हारी सहायता करेगा। माता पिता की कही हुई हर छोटी से छोटी बात भी एक बच्चे के मन पर काफ़ी प्रभाव डालती है। अगर आप उससे पॉजिटिव शब्द कहेंगे और उसकी ऊर्जा दोगुनी हो जाएगी और वो निश्चित होकर परीक्षा भी दे पाएगा। घर का माहौल भी ऐसा होना चाहिए कि जैसे शब्दों और लहजे के अलावा परीक्षा के टाइम पर वातावरण भी खुशगवार बनाए रखना पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी है। घर के सदस्यों में अपनी मतभेद, खासकर माता पिता के बीच के झगड़े होना बच्चे के अंतर्मन को विचलित कर सकता है, जिससे उसका ध्यान पढ़ाई पर केंद्रित नहीं हो पाएगा। दोस्तों, इस पर आप क्या कहना चाहते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर रखिएगा। Thank you.